दोस्तों, रानी कालकूटनी माता की सवारी का नाटक बहुत ज़्यादा कर रही है और अब उसका अंत होना ज़रूरी है। तो अब हमारी राधिका बन जाएगी माँ दुर्गा और माँ दुर्गा जैसे ही बनेगी तो वह रानी के जो नाटक कर रही है उसका अंत कर देगी और man ATI Sundar में दिव्यम और राधिका की सभी गलतफहमियाँ हो जाएंगी दूर। जी हाँ मेरे दोस्तों, हमने पिछले एपिसोड में देखा था कि रानी ने बहुत ही ज़्यादा चमत्कार दिखा दिए हैं, जिससे कि बड़ी दादी को ऐसा लग रहा है कि रानी में माता आ गई है। लेकिन रानी ने यह सब मोबाइल पर वीडियो देखकर यह सब चमत्कार किए हैं और बड़ी दादी भोली भाली हैं, वह फंस गई हैं रानी के चक्कर में। और तो और सुजाता जो इतनी चालबाज है वह भी रानी को माता मान चुकी है और रानी मन ही मन खुश हो रही है कि देखो सुजाता और प्रभा मेरे आगे पीछे दौड़ रही हैं। अब रानी ने अपनी अगली चाल चली है कि वह सभी के सामने बोलती है कि यह लड़की राधिका तुम्हारे घर में है, इसी कारण इस घर में दुख आ रहे हैं, तो इस लड़की को प्रायश्चित करना चाहिए। पहले तो राधिका मना कर देती है और दिव्यम भी इस बात के लिए मना करता है, लेकिन प्रभा और सुजाता की वजह से राधिका को हाँ मी बोलना पड़ता है। अब रानी सबके सामने बोलेगी कि अब राधिका को प्रायश्चित के लिए एक कावड़ तैयार करनी होगी। उस कावड़ में एक और सुजाता और एक और सुजाता का पति जग्गू बैठेगा और उस कावड़ को राधिका अपने कंधों पर बंसल हाउस से मंदिर तक ले जाएगी। इतना सुनते ही दिव्यम बहुत नाराज हो जाता है, लेकिन बेचारी राधिका जानती है कि यह रानी नाटक कर रही है और इसी कारण राधिका हाँ बोल देती है कि मैं यह सब करूँगी। लेकिन हमारी राधिका पर भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद है। अब राधिका बड़ी मुश्किल से, बड़ी परेशानियों से यह कावड़ मंदिर तक ले जाएगी और कावड़ ले जाने में सफल भी हो जाएगी। जब राधिका कावड़ मंदिर में रखती है तो वहीं पर माँ दुर्गा उसे आशीर्वाद देती है और राधिका को माँ दुर्गा की सवारी आ जाती है। अब राधिका वास्तव में माँ दुर्गा की छवि बन जाएगी और सामने उसके रानी होगी जो कि नाटक कर रही होगी। जब माँ दुर्गा के रूप में राधिका रानी से कहेगी कि तुम ऐसा नाटक क्यों कर रही हो, पहले तो रानी झूठ बोलेगी, लेकिन माँ दुर्गा के सामने रानी का नाटक ज़्यादा नहीं चल पाएगा। जब राधिका अपना त्रिशूल लेकर रानी के गले में लगा देगी तो रानी अपने आप ही माफ़ी मांगेगी कि हाँ मैं तो यह सब नाटक कर रही थी, मुझे माफ़ कर दो, माफ़ कर दो। और जब बंसल फैमिली वाले यह सब देखेंगे तो वे समझ जाएंगे कि रानी का यह नाटक कितना चालबाज था और यह रानी राधिका को घर से भगाने के लिए यह सब कर रही थी। तो अब बंसल परिवार वालों की आंखें खुल जाएंगी और सभी लोग राधिका में आई दुर्गा माँ के सामने हाथ जोड़कर खड़े हो जाएंगे।